हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ग्लोरी स्टडी पॉइंट क्लासेज में। मैं Shivam Sharma. दोस्तों, कल यूके ट्रिपल एस सी ने वन आरक्षी यानी फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसियों को क्या कर दिया है, जारी कर दिया है। यानी आठ सौ चौरानवे पदों पर यह भर्ती जारी हुई है, जिसका नोटिफिकेशन जो है कल रिलीज़ किया गया था, यानी उन्नीस अगस्त यानी उन्नीस अगस्त को जारी किया गया था। उसकी ऑनलाइन फॉर्म भरने की तारीख जो है चौबीस अगस्त से आपके ऑनलाइन फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे, जो आपके सात अक्टूबर तक क्या होंगे, भरे जाएंगे। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए मैंने आपको कल के वीडियो में डिक्लेयर कर दिया था कि क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे होंगी। तो आप उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आपका वन आरक्षी का जो सिलेबस रहेगा, किस अकॉर्डिंग आपको अपनी पढ़ाई करनी है, ताकि आप इसके एग्ज़ाम को यानी लिखित परीक्षा को आसानी से क्या कर लें, क्वालिफाई कर जाएं, जिससे आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाए और फिर आप शारीरिक दक्षता के लिए एलिजिबल हो जाएं। तो आइए बात करेंगे इस वीडियो में हम कि उसका वन आरक्षी यानी फॉरेस्ट गार्ड का सिलेबस क्या रहेगा। ये नए पैटर्न के अकॉर्डिंग है, जो आपका जुलाई मंथ में क्या कहते हैं यूके ट्रिपल एस सी ने जो अपना सिलेबस जारी किया है उसके अकॉर्डिंग अब जो भी वैकेंसीज आती हैं इंटरमीडिएट और स्नातक लेवल की, यानी आपका ट्वेल्थ पास आउट और जो ग्रेजुएशन लेवल की जितनी भी पोस्टें आपके रिलीज़ की जाएंगी, उनके लिए एक ही सिलेबस चलेगा। वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। एक एक चीज़ मैं आपको समझाऊंगा कि आपने हिंदी में क्या चीज़ पढ़नी है, सामान्य ज्ञान किस तरीके से पढ़ना है, कौन सी बुक से आप पढ़ेंगे जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको हर तरीके का लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे, और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्रोवाइड हो जाए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा है अंकवार पाठ्यक्रम विभाजन। आयोग द्वारा अपनी विभिन्न विज्ञ सॉरी आयोग द्वारा अपनी विभिन्न विज्ञप्तियों में विज्ञापित ऐसे पद जिनकी शैक्षिक अर्हता इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्थ पास यानी स्नातक स्तर स्नातक स्तर या बोलो तो आपका ग्रेजुएशन जो आपका रहेगा, या उनके समकक्ष कोई भी परीक्षा आपने उत्तीर्ण की हो, उन सभी पदों के लिए जो आगामी सौ वर्षों की सौ अंकों की सॉरी सौ वर्षों कह दिया आगामी सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित प्रतियोगी परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम का अंकवार विवरण निम्नवत है। ठीक है, तो निम्नवत क्या है पहले आप देखें क्या क्या सब्जेक्ट आपके आएंगे, किन किन सब्जेक्टों को आपको पढ़ना जरूरी है और कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप यहाँ देखेंगे, सबसे पहला आपका है टॉपिक है सामान्य हिंदी से आपको बीस अंक के क्वेश्चन मिलेंगे आपको, यानी बीस क्वेश्चन आपके आएंगे, एक एक नंबर का आपका एक क्वेश्चन होगा, यानी बीस अंक आपके कहाँ से आएंगे, हिंदी से आएंगे। उसके बाद हम बात करेंगे सामान्य ज्ञान एंड सामान्य अध्ययन की, जिसमें सामान्य ज्ञान यानी जी के एंड जी एस दोनों का पोर्शन रहेगा। इसमें आपके चालीस अंक के क्वेश्चन आएंगे, वो कहाँ से होंगे इस चीज़ का भी आप ध्यान रख लें। उसमें क्या होगा देखेंगे आप, सामान्य बुद्धि परीक्षण एवं मानसिक योग्यता, यानी जो आपका रीजनिंग और मैथ मिक्स आती है उस तरीके के क्वेश्चन आपके इसमें से पूछे जाएंगे। पहला टॉपिक आपका ये रहेगा।
दूसरा टॉपिक आपका इतिहास का, इतिहास से भी आपके कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। भूगोल से भी आपके कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी राजनीतिक शास्त्र यानी पॉलिटिकल साइंस से भी आपके क्वेश्चन होंगे। अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स से भी आपके कोई क्वेश्चन होंगे। अब आपकी जो राष्ट्रीय, राज्य और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं यानी जो आपकी करंट अफेयर जिसे आप बोलेंगे, उससे भी आपके कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें एक चीज़ आपकी थोड़ी सी और इंक्लूड कर दी गई है, कंप्यूटर की मूलभूत जानकारी यानी कंप्यूटर फंडामेंटल को भी क्या कर दिया इसके अंदर इंक्लूड कर दिया गया। पहले कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चन नहीं आते थे, एक आध क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाता था तो पूछ लिया जाता था, बट अब इसमें कंप्यूटर फंडामेंटल्स को भी इंक्लूड कर दिया है। और मैथ के क्वेश्चनों को कम कर दिया है। पहले एप्टीट्यूड यानी जो आपकी गणित होती थी वो डायरेक्ट बता दिया जाए, गणित के दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, बट अब आपके जो गणित के जो क्वेश्चन आने वाले हैं बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन आएंगे, जो रीजनिंग टाइप के आपके होते हैं यानी बुद्धि परीक्षण वाले क्वेश्चन होते हैं, तार्किक शक्ति वाले, वही आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद जो आपके चालीस अंक आपने क्या है इन सिलेबस के अकॉर्डिंग आएगा आपका, बीस अंक आपके सामान्य हिंदी में हो गए, साठ अंक आपके यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। आगे हम बात करते हैं जो बचा कुचा है आपका उत्तराखंड से संबंधित विविध जानकारी। नहीं, पूरा उत्तराखंड आपका सिर्फ कितने नंबर का है, चालीस नंबर ही आपको खाली कौन दिला सकता है, उत्तराखंड दिला सकता है। यानी उत्तराखंड की जीके अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो ये आपको पूरे के पूरे चालीस नंबर आपको यहीं दिला देगा। और अगर आप उत्तराखंड और हिंदी अपनी पक्की कर लेते हैं, हिंदी और उत्तराखंड के क्वेश्चनों को आप अच्छे से अगर पढ़ लेते हैं तो आपका पेपर यहीं पे क्वालिफाई हो जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी या ओ बी सी कैटेगरी के लिए हैं तो आपके पैंतालीस नंबर लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपका एग्ज़ाम क्या होगा, क्वालिफाई होगा। अदरवाइज़ अगर आप एस सी एस टी या ई डब्ल्यू एस के अंदर आते हैं तो उसमें क्या होगा, आपको तैंतीस परसेंट नंबर लाने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। ठीक है, तो आप अपने नंबरों का कैलकुलेशन किस तरीके से करेंगे, आगे हम बात करते हैं कि आपने कैसे कैसे किस किस चीज़ की तैयारी करनी है और कौन कौन सा आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा। सबसे पहले हम विषय हिंदी की बात करते हैं। हिंदी में आपके क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, हिंदी के लिए हम बात करेंगे क्या क्या चीज़ें आपसे पूछी जानी है। यहाँ पे देखेंगे भाषा एवं हिंदी भाषा, भाषा क्या है, भाषा के प्रकार क्या हैं, हिंदी भाषा का विकास कैसे हुआ, कार्यालयी भाषा क्या है, हिंदी की बोलियां क्या हैं, उत्तर उत्तराखंड प्रदेश में प्रमुख बोलियां चाहे कुमाऊनी हो, गढ़वाली हो या जौनसारी हो, ये सब आपकी भाषाएं आपको याद होनी चाहिए। इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कुमाऊनी में इस चीज़ को क्या बोलते हैं, नाक में पहनने वाला, गले में पहनने वाला, इन सब चीज़ों का आपको भरपूर ज्ञान होना चाहिए, तभी आप इस हिंदी के बारे में अच्छी जानकारी आप रख सकेंगे। ठीक है, आप यहाँ देखें लिपि एवं वर्णमाला। ठीक है, लिपि एवं वर्णमाला से आप देवनागरी लिपि का विकास कैसे हुआ, देवनागरी लिपि के गुण क्या हैं, उसके दोष क्या हैं, देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली भारतीय भाषाएं कौन कौन सी हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे।
स्वर एवं व्यंजन आपके क्या हैं, इन चीज़ों के बारे में आपने पढ़ना है। इन सब के लिए आपकी सबसे बेस्ट बुक है जो मेरे अकॉर्डिंग, मैं तो आपको कहूँगा कि आप लूसेंट की जो हिंदी आती है यानी सामान्य हिंदी, उसके अकॉर्डिंग पढ़ेंगे, आपका बहुत अच्छे से क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। और उत्तराखंड हिंदी के लिए आप उत्तराखंड की जो परीक्षा वाणी है उसको लेंगे तो उसमें आपको ये सारी कुमाऊनी, गढ़वाली और जौनसारी भाषा से रिलेटेड सभी चीज़ें मिल जाएंगी। गले में पहनने वाले को क्या बोलते हैं, कमर में पहनने वाले को क्या बोलेंगे, वो सब चीज़ें आपकी यहाँ पर इंक्लूड हो जाएंगी। आप अगर परीक्षा वाणी ले लेते हैं तो उत्तराखंड हिंदी के जितने भी क्वेश्चन आपके यहाँ बनेंगे, उत्तराखंड बोलियों के, उत्तराखंड में बोली जाने वाली प्रमुख बोलियाँ, वो सब आपकी इसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगी। तो आप ये दो बुक्स तो अपनी ज़रूर खरीदिए। हिंदी के लिए आप क्या लेंगे, सामान्य ज्ञान लूसेंट की, सॉरी सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान नहीं, सामान्य हिंदी लेंगे लूसेंट की। और आप परीक्षावाणी लेंगे किसकी, उत्तराखंड परीक्षावाणी, जिसका राइटर है आपके केसरी नंदन त्रिपाठी, ठीक है, केसरी नंदन त्रिपाठी जो है, क्योंकि उत्तराखंड परीक्षावाणी और दूसरे नाम से भी आती हैं, पर जो केसरी नंदन त्रिपाठी की हैं उसकी आप लेंगे, वो ज़्यादा आपकी बेटर है, उसमें आपको डिटेल अच्छे तरीके से मिल जाएगी। हिंदी वर्तनी यानी स्पेलिंग जो है आपका विशेष विश्लेषण, शुद्ध अशुद्ध, विराम चिन्ह और हिंदी अंक, इन चीज़ों के बारे में भी आप पढ़ेंगे कि आपको बहुत अच्छे से ये हिंदी वर्तनी आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए कि आपके कौन से वर्ड शुद्ध लिखे हैं, कौन से अशुद्ध हैं, इनको आप अच्छे से पहचान लें। आगे हम बात करेंगे शुद्ध संरचना यानी वर्ण के बारे में आपको पढ़ना है, अक्षर पढ़ना है, प्रत्यय क्या होते हैं, उपसर्ग क्या होगा, संज्ञा क्या होगा, सर्वनाम क्या होगा, क्रिया, पद, लिंग, पद, लिंग, वचन, पुरुष, विशेषण, अलंकार, क्रिया विशेषण, कारक, ये सभी आपको बिल्कुल अच्छे से तैयार होने चाहिए। आपको देखो पूछे तो इनमें से कुछ ही टॉपिक्स पे क्वेश्चन जाएंगे, पर आपके दिमाग में सभी होने चाहिए ताकि आपको कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप बिल्कुल भी डाउट में ना आए। उसके बाद शब्द भंडार, शब्द भंडार में तत्सम हो गए, तद्भव हो गए, देशत हो गए, आगत हो गए। इसमें आगत में क्या होगा, भारतीय और विदेशी दोनों भाषाओं से हिंदी में आए गए प्रचलित शब्द जो होंगे वो आपको लिया रहेगा। एकार्थी शब्द यानी एकार्थी यानी जिनका एक अर्थ निकलता हो, अनेकार्थी यानी जिनके अनेक अर्थ निकलते हों, विपरार्थी जिन्हें विलोम शब्द कहते हैं, समानार्थी यानी और पर्यायवाची शब्द, इन सब के बारे में भी आपको अच्छे से पढ़ना है। संधि में आपका स्वर संधि, दीर्घ संधि, गुण संधि, इन सब के बारे में आपको पूरा पूरा अच्छे तरीके से पढ़ना है। और आगे बात करेंगे तो वाक्य परिचय यानी देखेंगे आप यहाँ पे लिखा है वाक्य परिचय, वाक्य का आशय एवं परिभाषा, वाक्य के प्रकार, वाक्य शुद्धि, लोकोक्ति, मुहावरे वगैरह, ये सब भी आपका इसमें प्रयोग किया जाएगा। पत्र लेखन, टिप्पण, प्रारूपण, विज्ञप्ति, सरकारी व सरकारी पत्र, ये सब इस चीज़ के अंदर इंक्लूड होगा, ठीक है। इन चीज़ों को भी आप देखें। जनसंचार एवं हिंदी कंप्यूटिंग, संचार मीडिया में महत्व, ये वगैरह पत्रिकाएं, दूसरे हिंदी सोशल मीडिया, ये सब इसके अंदर इंक्लूड हो रहा है, ठीक है। आदि हिंदी कंप्यूटिंग, फॉन्ट टाइपिंग और पे, पेज लेआउट, ठीक है, इन सब के बारे में। ये जो नीचे वाला जो पोर्शन आपको यहाँ दिख रहा है, ये आपका जो क्या होगा, लिखित परीक्षा होती है जिसमें आपको कॉम्प्रिहेंशन वगैरह दिए जाएंगे। कई यूके ट्रिपल एस सी के जो मेन एग्जाम उसमें भी आपके ये पूछे जाते हैं, तो इन सब के बारे में भी आपको पढ़ना होगा। ठीक है, आगे हम बात करें हिंदी साहित्य के बारे में हम बात करेंगे। जो मेन टॉपिक है आपका जो राइटर्स से रिलेटेड है, कक्षा दस और बारह तक की जितनी भी हिंदी की पुस्तकें हैं, कक्षा दस एवं बारह की जो एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम की पुस्तक हैं, उसमें कुछ राइटर्स हैं जिन्होंने पद्य खंड में और गद्य खंड में कुछ कविताएं और कुछ रचनाएं लिखी हैं, उनके बारे में आप पढ़ें। कबीर हो गया, सूरदास हो गया, तुलसी हो गई, मीरा, रसखान, जयशंकर प्रसाद, निराला, सुमित्रानंदन पंत हो गया, मक्खनलाल सॉरी माखनलाल हो गए हैं, चतुर्वेदी, मुक्तिबोध हो गया आपका, मंगलेश डबराल हो गए हैं, राजेश जोशी, इन सब के बारे में कविताएं वगैरह जो भी इनके दोहे वगैरह जो भी हैं आपको अच्छे से इनको क्या कर लेना, पढ़ लेना है। राहुल सांकृत्यायन, इनके बारे में हजार हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद्र हो गया, महादेवी वर्मा हो गया, शिवानी पीताम्बर दत्त हो गया है, बर्दवाल, ठीक है, हरिशंकर परसाई हो गया है, शैलेश मटियानी हो गया है, मनोहर मनोहर श्याम जोशी हो गया, मन्नू भंडारी और शेखर जोशी, इन सब के सबसे रिलेटेड जितने भी आपके हिंदी में कविताएं, कहानियाँ वगैरह जो भी हैं आपको सबको एक एक बार अच्छे से देख लेना है ताकि आपको क्या आसानी से याद हो जाए। अब बात करें क्या सामान्य बुद्धि परीक्षण में आपका क्या रहेगा। सामान्य बुद्धि परीक्षण में आप देखेंगे यहाँ पे दर्पण एवं जल प्रतिबिंब वगैरह ये सब चीज़ें, श्रृंखला आपको सीरीज से रिलेटेड सादृश्यता यानी जो आपको सामने चित्र दिखाई देगा उसके सामने दूसरा चित्र आपको देना, वर्गीकरण करना यानी किसी चीज़ को कैसे क्लासीफाई किया जा रहा है उस चीज़ को आप देखेंगे। कागज़ को मोड़कर शीशे में उसकी आकृति कैसी दिखाई देगी, कागज़ को मोड़कर अगर ये डिज़ाइन ऐसा दिख रहा है तो ओपन करने पे कैसा दिखेगा, कागज़ को काटना, कागज़ की अगर कटिंग आप करते हैं तो उसके बाद वो डायग्राम आपको कैसा आता है, आकृति निर्माण कैसे हुआ, आकृति की गिनती आप कैसे करेंगे, जैसे त्रिभुज, इसमें कितने त्रिभुज हैं, इसमें कितने आपके आयत हैं, कितने आपके वर्ग हैं, इन चीज़ों के बारे में आपको पढ़ना है। ऐसे ही कई प्रकार की आकृतियाँ आपके सामने यहाँ पे लिखी हुई हैं। और आगे यहाँ पे देखो कैलेंडर, कुछ कुछ टॉपिक मेन मेन मैं आपको बताता हूँ, जैसे डेट वेट डेट वेट निकालना, बर्थ डेट निकालना, या कौन सा साल इसके बाद अगर इस साल में ये वाला दिन इतनी तारीख को आता है तो अगले साल ये वाला दिन इतनी तारीख इतनी तारीख को कौन सा दिन आएगा, ऐसे करके जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं सब आपके होंगे। यहाँ पे क्रम व्यवस्था यानी किसी को अगर आपने सीटिंग अरेंजमेंट करना है कि एक व्यक्ति एक लाइन में तो दूसरे या तीसरे नंबर पर बैठा है तो उस लाइन में पंद्रह व्यक्ति हैं तो उसका आगे से बाएं से या दाएं से कौन सा स्थान होगा, इस तरीके के सारे क्वेश्चन आपके आएंगे। तो आप यहाँ पे ढंग से देख लें, सारे नाम आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। पहली परीक्षण हो गया या रक्त संबंध से आपका क्वेश्चन आ जाएगा, आपका कथन एवं तर्क आ जाएगा, कई चीज़ें आपकी ऐसी हैं जो आपके इसमें पूछी जाएंगी। अब इसमें देखेंगे आप इतिहास वाले पोर्शन में आपसे क्या पूछा, सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में पूछेगा, वैदिक सभ्यता के बारे में पूछेगा, उत्तर वैदिक काल के, महाकाव्य काल के, जैन धर्म बौद्ध धर्म के बारे में पूछेगा, मौर्य काल के बारे में आपसे पूछेगा, उत्तर काल के बारे में, मौर्य काल के बारे में आपसे पूछा जाएगा, गुप्त साम्राज्य हो गया, उत्तर गुप्त काल हो गया, सांस्कृतिक विकास सॉरी अरब व तुर्की आक्रमण हो गया, मध्यकालीन भारत में देखें दिल्ली सल्तनत वाला हो गया आपका, भक्ति आंदोलन, सूफी आंदोलन, ये सब इसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगे। और उसके बहमनी व विजयनगर राज्य, मुगल काल हो गया, मराठा व सिख हो गया। आधुनिक काल में भी ये कई चीज़ें आप देखेंगे, ब्रिटिश शासन, British India, East India Company, ब्रिटिश शासन हो गया, भारत में राष्ट्रवाद का विकास वगैरह, इन सब के बारे में आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। आप ये कांग्रेस का विभाजन हो गया और आपका जो मुस्लिम लीग की स्थापना है इसके बारे में आप ज़रूर पढ़ें, इसके बहुत क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और एक गोल सम्मेलन जो है आपका, ये वाला भी आप ज़रूर पढ़ेंगे। इसमें इसमें गांधी जी ने जो क्या कहते हैं इरविन समझौता किया था उसके बारे में भी आप क्या पढ़ना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको पढ़ना है, ठीक है। विश्व का इतिहास वगैरह सब आपको पढ़ना पड़ेगा। भारत का विश्व भूगोल यानी भारत के भूगोल के बारे में पढ़ना पढ़ना होगा, जहाँ पर आप देखेंगे कौन सी नदियाँ कहाँ बहती हैं, कौन सा डेल्टा आपके कहाँ पे हैं, सब आपको पूरा एक एक चीज़ को अच्छे से क्लियर करना है कि उत्तराखंड में कौन से दर्रे हैं, उत्तराखंड की चोटियाँ कौन सी है, उत्तराखंड के ये जितना भी आपको कितना मैदानी क्षेत्र है, कितना पहाड़ी क्षेत्र है, कौन से राज्य में स्थान है इसका, ये वो जितनी भी आपकी भूगोल से रिलेटेड चीज़ें, नदियाँ, कुएँ, गदेरे, नालियाँ, पालियाँ, जितना भी कुछ आता है सब कुछ आपको पढ़ना है। कौन सी सड़क इसमें लंबी सड़क है, कौन सी छोटी है, कौन सी चौड़ी है, कौन सी मोटी पतली, जितना भी सब कुछ चीज़ें आपको इसमें पढ़नी होगी। कौन सी सीमा रेखा चीन से मिलती है, कौन सी बांग्लादेश से, कौन सी नेपाल से, कोई भी चीज़ आपने नहीं छोड़नी है। ऊंचा नीचा दायां बायां जो भी आपका आता है सब आप इसमें भूगोल में पढ़ लेंगे। सामान्य ज्ञान और अध्ययन के अंतर्गत आपको मैंने बता ही दिया है, इस चीज़ को आप देखने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपको मैं बता दूं, भारत छोड़ो आंदोलन आप जरूर पढ़ेंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन पढ़ेंगे, भारत का विभाजन मैं आपको बता ही चुका हूँ, इसमें आप जरूर पढ़ेंगे इसको, ठीक है। आगे की हम बात करते हैं तो संविधान के लिए आपको मौलिक कर्तव्य, नीति निर्देशकता, तो ये सब आपको इनको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन सब के बारे में आप पढ़ लेंगे और इसकी पी डी एफ आप जो है यू के ट्रिपल एस सी की साइट पर जाके भी आराम से निकाल सकते हैं। अर्थव्यवस्था में आपको क्या पढ़ना है इस चीज़ का भी देख लें कि जैसे आपका क्या कहते हैं गरीबी रेखा वाला हो गया या बेरोजगार वाला हो गया या आपका पंचवर्षीय योजनाएं हो गई हैं, हम जैसे कि कौन सी खेती किससे संबंधित है, इस तरीके से आप इसको भी पढ़ सकते हैं। मछलियों से संबंधित क्या है, दुग्ध क्रांति को क्या कहते हैं इसको, ये वो जो आपका कई चीज़ें आती हैं इसमें आप उसको क्या करेंगे आसानी से देखेंगे, ठीक है। आज के इस वीडियो में हमने आपको काफ़ी सिलेबस बता दिया उत्तराखंड के लिए, तो आपको एक एक चीज़ परीक्षावाणी मैंने आपको बता दिया, तो आप परीक्षावाणी को जो जितना पढ़ सकते हैं उतना पढ़ें, अच्छे से पढ़ें। कम से कम आप चालीस में से आपके पेपर में पैंतीस नंबर तो आपके आने ही चाहिए, तभी आप अपने आप को क्वालिफाई मानना उत्तराखंड वाले में, नहीं तो आपके लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। क्योंकि अगर आप उत्तराखंड वाले पोर्शन में चालीस में तीस से पैंतीस नंबर के बीच में अगर नंबर नहीं लाते हैं तो आपको पेपर क्वालिफाई करना बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा, क्योंकि हिंदी हर किसी की अच्छी नहीं होती है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। हिंदी में बहुत से बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत पड़ती है। तो इसके बाद कंप्यूटर वगैरह का भी नॉर्मल सिलेबस है, उसको भी आप अच्छे से रीड कर लेंगे। तो आज के इस वीडियो कंप्यूटर में आपको नॉर्मल कंप्यूटर की बेसिक कंसेप्ट आपको क्लियर करने हैं, जिसमें आप ऑपरेटिंग सिस्टम, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर की कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, इन सबको आप क्या कर लेंगे, चेक कर लेंगे। इंटरनेट के लिए इंटरनेट का यूज़ क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, ये सब आपकी उसमें आ जाएगा कि इसकी रैम क्या है, रोम क्या है, इन सब के बारे में आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आप अपने सिलेबस की अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छे से इन सब चीज़ों को समझ लीजिए ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो यही सिलेबस है आपका उत्तराखंड फॉरेस्ट गार्ड के लिए। अदरवाइज जितनी भी उत्तराखंड की जो आपकी पोस्टेज आ रखी हैं किस लिए, जो ट्वेल्थ और इंटर इंटरमीडिएट और क्या कहते हैं आपका स्नातक यानी जिसको ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन पोस्ट के लिए कहेंगे आप, उनके लिए सभी का आपका सिलेबस एक जैसा है। अदरवाइज सिलेबस में अगर और कोई चेंजेस आता है तो उसके लिए मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक आपने अच्छे से समझा होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.